रजधानी देहरादुन में शिक्षक दिवस के औसर पर आयोजीत कारेकरम में सीम धामी राजभवन पहुंचे इस वरां राजपाल एफटिनेंट जनरल गुर्मीत सिंग भी मुझूद रहे को बता दें कि राजभवन में आयोजीत समाराव हमें सीम धामी ने उने शिक्षकों को शेलेस मतियानी राजपाल पुरसकार से समानित किया इन पुरसकारों में प्रारंबिक शिक्षा के दस, माधमिक शिक्षा के छे और प्रशिक्षण संस्थान के एक शिक्षक सामिल है जिनके निमित ये इतना सांदार कारिगरम हो रहा है और आप सब के चहरों को देखकर सच में प्रसंता भी हो रही है और उर्जा भी प्रदान हो रही है ऐसे हमारे सभी उत्कृष्ट कारे करने वाले आप जिनको हम सब ने सच बताओं तो आपको सम्मानित करते हुए ऐसा दिन लग रहा था कि क्यों आपको सम्मानित कर रहे है ऐसा लग रहा था कि स्वेम को सम्मानित कर रहे है ऐसे हमारे सभी आजणी सिक्षक गण मैं सबसे पहले तो आज आप सब को आप सबका यहां पर अपनी तरफ से स्वागत करता हो आप सबकाव अभी नदन करता हो और सिक्सक दिवस की आप सबको धेर सारी सम्काम मैं देता हूँ सिक्सक दियोस का ये विसेस आउसर सिक्सकों के परती आदर सम्मान और कृत गता परकट करने का है और उनके दोरा जो कारी किया जाते हैं हमारे बच्चों का नौनी हालों का बिद्धारतियों का बहुँ से तयार किया जाता है उसके परती सच में आज का दिन आप सब को दन्यवाद कहने का दिन भी है आप सब का अभार विक्त करने का भी दिन है यह दिन महान सिक्चावीत और भारत के पूर राश्पती डाक्टर सरुपली राधा किष्ण जी के भारती सिक्चा और संस्कृति के प्रती उनके योगदान को भी समर्पित यह दिवस है